नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। Study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530, 9696066089, 7523864455 यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
Hello friends, welcome to study for civil services. दोस्तों, ये हमारे Uttarakhand pcs test series का सेकंड टेस्ट है, जिसमें हम लोग geography को डिस्कस करेंगे, जनरल स्टडीज़ या सामान्य अध्ययन भूगोल को। ओके फ्रेंड्स, तो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दिया है कि दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क निम्नलिखित में से किस दर्रे से होकर के गुजरती है। World's highest motorable road passes through which of the following given passes. चार ऑप्शन थे आपके यहाँ पर। इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स खारदुंगला दर्रा। ठीक है, खारदुंगला दर्रा, यहाँ से दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क गुजरती है। इसके बाद फ्रेंड्स सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर कि सही विकल्प का आपको चयन करना है। पहला ऑप्शन है जेलपला दर्रा, यह दर्रा चुंबी घाटी से होकर के गुजरता है। This passes through the Chumbi valley. तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। जो जेलपला दर्रा है ये चुंबी घाटी से होकर के गुजरता है और आपसे सही विकल्प का ही चयन करना था, तो पहला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। लेकिन बाकी के ऑप्शंस को भी हम लोग देख लेंगे कि उसमें क्या गलत है। जैसे अगर शिपकिला दर्रे की हम बात करें तो शिपकिला दर्रा आपका ध्यान रखिएगा ये हिमाचल प्रदेश में मौजूद है और हिमाचल प्रदेश को ये तिब्बत से जोड़ता है। साथ ही अगर नाथुला दर्रा की बात करें फ्रेंड्स तो नाथुला आपका सिक्किम में है और देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन मौजूद है नाथुला दर्रा। और काराताग दर्रा जो है, काराताग पास, ये आपका काराकोरम पर्वत श्रेणियों में मौजूद है। ठीक है, तो ये आप देखेंगे कि सारे ऑप्शन नीचे वाले एक दूसरे से मिले हुए थे। जेलपला ये सही ऑप्शन है, यही आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। लेकिन शिपकिला दर्रा ये क्यों गलत है? क्योंकि इसका ये वाला ऑप्शन होगा, ये हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। नाथुला आपका सिक्किम में मौजूद है और काराघाट दर्रा जो है, काराताग दर्रा, ये आपका काराकोरम पर्वत में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ने के अतिरिक्त गंगोत्री के उत्तर में भी स्थित है? Which of the following passes is लोके is also located north of Gangotri besides connecting Uttarakhand with Tibet. तो आप देखेंगे ये चारों ही दर्रे उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ते हैं, लेकिन क्वेश्चन में एक एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रखी है कि इन चारों में कौन सा दर्रा गंगोत्री के भी उत्तर में मौजूद है। तो फ्रेंड्स अगर हम माना पास की बात करें, है ना, तो माना दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ेगा, उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ेगा। साथ ही ये सारे दर्रे उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ते हैं, लेकिन इन सब में जो मुलिंगला दर्रा है, ध्यान रखिएगा मुलिंगला पास, ये आपका Gangotri, Gangotri glacier, I hope आप सभी को पता होगा, जहाँ से गंगा का उद्गम स्थल भी माना जाता है इसे। गंगोत्री में गोमुख जो है वहाँ से गंगा निकलती है।
तो मुलिंगला पास जो है ये उसके भी नॉर्थ में मौजूद है। मुलिंगला दर्रा गंगोत्री के भी उत्तर में स्थित है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पूर्वोत्तर राज्यों में स्थित बांधों से संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। Correct option related to the dams located in north east states. तो तुरियल डैम, तुरियल डैम आपका अरुणाचल प्रदेश दिया हुआ है जो कि गलत है, सही विकल्प आपको ढूंढना है। तो तुरियल डैम कहाँ पर है? यह आपका है आप मिजोरम में, ध्यान रखिएगा तुरियल डैम आपका मिजोरम में है। सुबनसिरी डैम ये आपका असम में दिया है जो कि बिल्कुल सही है, सही विकल्प का ही चयन करना था तो बी ऑप्शन ही इसका सही होगा, लेकिन बाकी ऑप्शन भी हम देखेंगे। दोयांग डैम, दोयांग डैम आपका नागालैंड में है और जो रंगनाड़ी डैम है ये आपका है अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, तो एक बार फिर से देख बता देता हूँ, तुरियल डैम आपका कहाँ पर है? मिजोरम में। तुरियल डैम हो जाएगा मिजोरम, सुबनसिरी डैम आसाम, दोयांग डैम नागालैंड और रंगनाड़ी डैम आपका अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है। तो गलत का चयन करना है तो तीन सही होंगे। तो गांधी सागर डैम ये आपका चंबल रिवर पे ही है। इनफैक्ट आप देखेंगे गांधी सागर डैम, राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर बांध, ये तीनों ही चंबल नदी पर मौजूद हैं। ठीक है, तो ये तीनों ऑप्शन करेक्ट दिए हुए हैं, आपको गलत का चयन करना था। महाराणा प्रताप सागर डैम ये आपका चंबल नदी पर नहीं है, ये कहाँ पर है? ये आपका है व्यास रिवर पे। ठीक है, तो महाराणा प्रताप सागर डैम ये आपका व्यास नदी पर है, बाकी तीनों ही चंबल नदी पर है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दो से अधिक राज्यों से होकर के गुजरता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग पैसा नेशनल हाईवे जो 65 पहला ही ऑप्शन दिया हुआ है, ये आप ध्यान से देखें तो टोटल चार राज्यों से होकर के बहता है, मतलब चार राज्यों से होकर के गुजरता है। एक आपका है आंध्र प्रदेश, उसके बाद आपका महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक और फिर तेलंगाना। तो ये चार राज्य हैं जहां से आपका नेशनल हाईवे नंबर 65 होकर के गुजरता है। इसके अलावा अगर राष्ट्रीय राजमार्ग 21 की बात करें, 21 की, तो यह आपका राजस्थान और उत्तर प्रदेश से होकर के गुजरता है। नेशनल हाईवे नंबर 45 की बात करें तो ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से होकर के गुजरता है। और नेशनल हाईवे नंबर 40 की अगर हम बात करें तो ये आपका आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु से होकर के गुजरता है। ठीक है, तो दो से अधिक पूछा गया था तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन, नई राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या यहाँ पर दी हुई है, राष्ट्रीय राजमार्ग 320, ये आपका निकलता है झारखंड से होकर के। उसके बाद राष्ट्रीय राजमार्ग 319, ये आपका निकलता है बिहार से होकर के। नंबर 530 ये बिल्कुल सही दिया हुआ है, राष्ट्रीय राजमार्ग नेशनल हाईवे 530 ये आपका उत्तर प्रदेश से होकर के गुजरता है। और राष्ट्रीय राजमार्ग 112 जो है ये आपका पश्चिम बंगाल से होकर के गुजरता है। तो आप देखेंगे आपको सही विकल्प का ही चयन करना था, तो इस हिसाब से जो सी ऑप्शन है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई सबसे अधिक है? थोड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ दिया जाता है, इसलिए यहाँ पर कुछ फैक्चुअल क्वेश्चन भी रखे गए हैं। तो इन चारों, ये जो चारों आपको राज्य दिए हुए हैं, इनमें सबसे ज़्यादा लंबा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो आपका है असम में, जो कि है 3908 किलोमीटर के आसपास, एग्जैक्टली थ्री तीन हज़ार नौ सौ आठ दशमलव पाँच किलोमीटर है। आप लोग नियर अबाउट भी याद रखेंगे तो काम बन जाएगा। छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर 3605 है, हिमाचल प्रदेश में 2606 है और केरल में आपका 1781 किलोमीटर है। ठीक है, तो यहाँ पर इस हिसाब से देखें तो असम में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग निकल रहा है इन चारों दिए हुए ऑप्शंस में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, गलत विकल्प का आपको चयन करना था। तो भूटान भारत के साथ 699 किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जो कि बिल्कुल सही है। म्यांमार भारत के साथ सोलह किलोमीटर की सीमा साझा करता है, ये भी सही है। और नेपाल भारत के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इनमें कोई भी विकल्प गलत नहीं है, सारे ही विकल्प यहाँ पर सही दिए गए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किस दक्षिण अमेरिकी देश से होकर के भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है? तो फ्रेंड्स इक्वेटर की बात की जा रही है कि कौन से साउथ अमेरिकन कंट्री से इक्वेटर पास नहीं होता है। तो मैक्सिको, इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राजील। तो इसमें आप देखेंगे इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राजील, इन तीनों से ही आपकी इक्वेटर पास होती है, विषुवत रेखा पास होती है, भूमध्य रेखा पास होती है, लेकिन मैक्सिको से भूमध्य रेखा पास नहीं करती है। और आपसे यही पूछा गया था कि कहाँ से नहीं गुजरती है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए, मैक्सिको। इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस अफ्रीकी देश से होकर के प्रधान मध्याह्न रेखा नहीं गुजरती है? Through which of the following African country prime meridian line does not passes through. मतलब प्राइम मेरिडियन आप सभी को पता है, जो मानक मध्याह्न रेखा है वो किस अफ्रीकी देश से होकर के नहीं गुजरती है, क्वेश्चन है आपका। तो ध्यान रखिएगा जो मध्य मानक मध्याह्न रेखा है वो टोटल अफ्रीका में पाँच देशों से होकर के गुजरती है। कौन कौन सी कंट्रीज हैं? Algeria, Mali, Burkina Faso, Ghana और टोगो। घाना, टोगो, बेनिन, याद रखिए बेनिन से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी घाना और टोगो इन दोनों से होकर के गुजरती है। तो कौन कौन से हो गए? Algeria, Mali, Burkina Faso, Ghana और टोगो, ये पाँच कंट्रीज हैं जहाँ से आपकी मानक मध्याह्न रेखा या प्राइम मेरिडियन गुजरती है। तो इसमें आप देखिए जो गबन दिया हुआ है ये हमारे इन पाँच ऑप्शंस में नहीं था, तो ग्यारहवें का सी करेक्ट हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से किस एशियाई देश से होकर के कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो अब आपसे पूछा जा रहा है कि Tropic of Cancer does not passes through which of the following given Asian countries, है ना। आपको चार ऑप्शन नीचे दिए गए थे, ओमान, सऊदी अरेबिया, म्यांमार और बहरीन। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बहरीन। बहरीन से होकर के नहीं गुजरती है। टोटल एशिया में अगर देखें कर्क रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ये कितने देशों से होकर के गुजरती है, तो टोटल एट कंट्रीज हैं, जिसमें आपका Taiwan, China, Myanmar, Bangladesh, India, Oman, UAE United Arab Emirates, Saudi Arabia. ये टोटल आठ कंट्रीज हैं जहाँ से आपकी कर्क रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। ठीक है, कौन कौन से, एक बार मैं फिर से पढ़ दे रहा हूं, Taiwan, China, Myanmar, Bangladesh, India, Oman, United Arab Emirates और सऊदी अरेबिया। तो आप देखेंगे कि बहरीन से होकर के नहीं गुजरती है, तो आपसे यही पूछा गया था कि कर्क रेखा कहां से नहीं गुजरती है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मकर रेखा किस देश से, दक्षिणी अमेरिकी देश से होकर के नहीं गुजरती है? तो जो मकर रेखा है फ्रेंड्स, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये टोटल चार साउथ अमेरिकन कंट्रीज से होकर के गुजरती है, जिसमें आपकी अर्जेंटीना, ब्राजील, चिले और परागे, ये चार कंट्रीज हैं, अर्जेंटीना, ब्राजील, चिले और परागे। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो उरुग्वे है, यहाँ से होकर के ये नहीं गुजरती है करके मकर रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ओटावा घोषणा के अनुसार आर्कटिक परिषद में कितने सदस्य हैं? How many members are there in the Arctic Council as per the Ottawa declaration and which of the following country is not a member of Arctic Council? तो फ्रेंड्स इसमें टोटल एट कंट्रीज हैं ओटावा घोषणा या ओटावा डिक्लेरेशन के अनुसार आर्कटिक परिषद में, परिषद जो है आपका आर्कटिक काउंसिल, उसमें टोटल आठ कंट्रीज हैं और इनमें से कौन सा देश नहीं है? तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, पहले मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से कंट्रीज हैं, ये आठ कंट्रीज कौन कौन से हैं। तो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, इनको आप एक साथ याद कर लीजिए, अमेरिका और कनाडा एक साथ याद कर लीजिए, आइसलैंड, रशिया। तो ये टोटल आठ कंट्रीज हैं, ध्यान रखिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और छूट रहा है आइसलैंड, रशिया और डेनमार्क। ठीक है, तो आपके टोटल एट कंट्रीज हो गए। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं उसमें नीदरलैंड इन आठों की लिस्ट में शामिल नहीं है, इसलिए हम कह सकते हैं कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का आपको चयन करना था। पिग्मेलियन पॉइंट कराकोरम पर्वत श्रृंखला जो कि गलत दिया हुआ है, क्योंकि पिग्मेलियन पॉइंट या इंदिरा पॉइंट ये आपका निकोबार द्वीप समूह या निकोबार आइलैंड्स ग्रुप में मौजूद है, है ना। तो पिग्मेलियन पॉइंट आप कह सकते हैं ये पहला ऑप्शन ही गलत है और गलत का ही चयन करना था, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आप देखिए फ्रेंड जो इंदिरा कोल है ये आपका सियाचिन ग्लेशियर में मौजूद है and it is the northern most point of India. ध्यान रखिएगा, northern most point of India Indira Col. Indira point is the southern most point of India and which is situated in Nicobar island. Guhar Moti Sir Creek ज्वारीय मुहाना, तो ध्यान रखिएगा गुहार मोती आपका गुजरात में मौजूद है। ठीक है, गुहार मोती ये आपका गुजरात में मौजूद है, तो डी ऑप्शन भी करेक्ट दिया हुआ है, तो आपसे गलत पूछा गया था तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो सही विकल्प का आपको चयन करना था। सबसे उत्तरी बिंदु अभी मैंने बताया वो क्या है, इंदिरा कोल है नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट, तो पहला ही ऑप्शन देखिए गलत लिखा हुआ है, लेकिन आपको इसमें सही बताना है। उसके बाद सबसे पूर्वी बिंदु, सबसे पूर्वी बिंदु फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने बात की थी, पूर्वी बिंदु ध्यान रखिएगा ये किबिथू है, कीबथु, है ना। पूर्वी बिंदु क्या है? कीबथु है। और सबसे पश्चिमी बिंदु आपका हो जाएगा, अ, इंदिरा कोल, अ, सॉरी गुहार मोती। सबसे पश्चिमी बिंदु आपका हो जाएगा गुहार मोती और सबसे दक्षिणी बिंदु आपका इंदिरा पॉइंट, जो कि करेक्ट दिया हुआ है और आपको सही विकल्प का ही चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार फिर से मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा इसको। सबसे उत्तरी बिंदु आपका हो जाएगा इंदिरा कोल, ठीक है। सबसे पूर्वी बिंदु जो लिखा हुआ है ये आपका हो जाएगा कीबिथु, सबसे पश्चिमी बिंदु आपका हो जाएगा गुहार मोती और सबसे दक्षिणी बिंदु आपका हो जाएगा इंदिरा पॉइंट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, कर्क रेखा निम्न में से किन राज्यों से होकर के नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा भारत के टोटल 8 राज्यों से होकर के गुजरती है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, एक कोड भी है मित्र पर गमछा झाड़, ये आप सभी को आई होप पता होगा। मैं, अ, स्टेट्स के नाम बता दे रहा हूं, आप कह सकते हैं फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, है ना। तो पश्चिम से पूर्व की तरफ आप देखेंगे तो टोटल 8 स्टेट्स कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये टोटल 8 स्टेट्स हैं इंडिया के, जो पश्चिम से पूर्व का क्रम भी है ये, और कर्क रेखा इनसे होकर के गुजरती है। तो आप देखेंगे कि इन सभी गिवन ऑप्शंस में जो सिक्किम दिया हुआ है वो अपने लिस्ट में मौजूद नहीं है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, मानक मध्याह्न रेखा है ना, प्राइम मेरिडियन भारत के कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? तो मानक मध्याह्न रेखा भारत के टोटल 5 राज्यों से होकर के गुजरती है। 5 राज्य कौन से हैं? यूपी, एमपी मतलब उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो ये टोटल 5 राज्य हैं जिनसे मानक मध्याह्न रेखा होकर के गुजरती है और लिस्ट में आप देखेंगे कहीं पर भी झारखंड शामिल नहीं है, तो इसलिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो 18वें का कौन सा ऑप्शन होगा? C option. अगला है क्वेश्चन नंबर 19, किस नदी पर देहर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बनाया गया है? तो देहर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट आपका व्यास नदी पर है। और किस नदी पर इडुक्की हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बनाया गया है? तो ये आपका पेरियार रिवर पे मौजूद है। तो इस तरह से ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट दो राज्यों से संबंधित है? ध्यान दीजिएगा, दो राज्यों से संबंधित पूछ रहा है। तो Baira Siul hydro electric power plant ये आपका केवल और केवल एक्सक्लूसिवली हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है। बाणसागर हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट ये आपका एक्सक्लूसिवली मध्य प्रदेश से रिलेटेड है। बाली मेला हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट ये आपका एक्सक्लूसिवली उड़ीसा से रिलेटेड है, जबकि मचकुंड हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट जो है ये आपका आंध्र प्रदेश प्लस उड़ीसा आप कह सकते हैं, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा से रिलेटेड है और, अ, दो राज्यों से संबंधित आपसे पूछा गया है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, एक तरफ आपके हिल स्टेशन दिए गए हैं और दूसरी तरफ संबंधित राज्य दिया गया है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही विकल्प है। मतलब तीन गलत होंगे तो हम उनको भी देखेंगे कि उनका सही आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले सही इसमें कौन सा है, तो कसौली आप देखिए हिमाचल प्रदेश में ही मौजूद है हिल स्टेशन, तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इक्कीसवें का आंसर हो जाएगा बी। अब आइए जो गलत है उनको देख लेते हैं। तो फ्रेंड जो लैंस डाउन है, ध्यान रखिएगा लैंस डाउन आपका Uttarakhand में मौजूद है। कसौली मैंने अभी बता दिया हिमाचल प्रदेश में, ये सही मिला हुआ है। कलिम्पोंग, कलिम्पोंग आपका पश्चिम बंगाल से रिलेटेड है और कोडई कनाल आपका तमिलनाडु से रिलेटेड है। ठीक है, तो इक्कीसवें का सही आंसर क्या हो जाएगा, बी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। एक तरफ राज्य दिया गया है और दूसरी तरफ आपको पहाड़ियां दी गई हैं और आपको मिलाना है, अ, राज्य को संबंधित पहाड़ियों से। तो हरियाणा में आपकी मोरनी पहाड़ियां हैं, अ, त्रिपुरा में आपकी जम्पुई पहाड़ियां हैं, तमिलनाडु में पलानी हिल्स हैं और Uttarakhand में आपकी गढ़वाल हिल्स हैं। तो आपको सही विकल्प का चयन करना था, तो आप इस हिसाब से कह सकते हैं कि जो सी ऑप्शन है देखिए वो करेक्टली मैच्ड है। तो बाईसवें का आंसर क्या हो जाएगा, सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, गलत विकल्प का आपको चयन करना था, तो मतलब तीन सही होगा एक गलत होगा। तो तेलंगाना में आप कह सकते हैं डोली गुट्टा पर्वत शिखर मौजूद है, तो ये सही है। मिजोरम में आपका फोंगपुई है और कर्नाटक में मुल्लायनगिरी है। लेकिन जो धूपगढ़ की पहाड़ियां हैं या धूपगढ़ का जो पर्वत शिखर है ये आपका मध्य प्रदेश में मौजूद है, ध्यान रखिएगा, ना कि महाराष्ट्र में। तो आपको गलत का ही चयन करना था, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां पश्चिमी घाट के अंतर्गत नहीं आती हैं? तो पश्चिमी घाट के अंतर्गत कौन कौन सी पहाड़ियां आती हैं? एक आपकी नीलगिरी है, एक आपकी है अन्नामलाई, एक आपकी है इलायची। तो नीलगिरी, अन्नामलाई और इलायची ये आपकी पश्चिमी घाट की पहाड़ियां हैं। लेकिन जो नल्लामाला पहाड़ी है ये आपकी पूर्वी घाट की पहाड़ी है, ध्यान रखिएगा। जो नल्लामाला पहाड़ी है, Nallamala hills, it is related to the eastern Ghat. अब ईस्टर्न घाट में और कौन-कौन सी पहाड़ियां हैं? तो एक तो आपकी नल्लामाला हो गई, दूसरी आपकी जवाड़ी है और तीसरी आपकी महेंद्रगिरी है। तो नल्लामाला, जवाड़ी और महेंद्रगिरी ये आपकी हैं ईस्टर्न घाट की, और नीलगिरी, अन्नामलाई और इलायची ये आपकी हैं वेस्टर्न घाट की। तो इस हिसाब से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चौबीसवें का? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि ये पूर्वी घाट की पहाड़ी है। अगला है क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से किस राज्य में पूर्वी घाट का विस्तार नहीं है? तो फ्रेंड्स पूर्वी घाट का जो विस्तार है वो टोटल पांच राज्यों में है, ध्यान रखिएगा। जो पूर्वी घाट है टोटल पांच राज्यों में है। एक आपका है उड़ीसा, एक आपका है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। तो आप देखेंगे टोटल ये पांच राज्य हैं जहां पर पूर्वी घाट एक्सटेंडेड है, है ना। तो इसमें इस लिस्ट में ऐसा कौन सा नाम है जो कि हमारे लिस्ट में मौजूद नहीं है? तो आप कह सकते हैं जो केरल है वो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 का।
अगला है क्वेश्चन नंबर 26, किस नदी तंत्र की कुल लंबाई सबसे कम है? तो ये जो नदियाँ आपको दी गई हैं इनमें कृष्णा रिवर जो है ये सबसे लंबी है 1400 किलोमीटर की, कावेरी रिवर आपकी 805 किलोमीटर है और महानदी आपकी आठ सौ इक्यावन किलोमीटर है, जबकि जो ताप्ती रिवर है ये केवल 724 किलोमीटर लंबी है। तो इस हिसाब से सबसे कम लंबाई की पूछी गई थी, तो हम कह सकते हैं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ताप्ती रिवर। अगला है क्वेश्चन नंबर 27, वह स्थान जहाँ अलकनंदा नदी भागीरथी नदी से मिलती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे आप देवप्रयाग के नाम से जानते हैं और इसी के बाद से इसे गंगा के नाम से जाना जाता है। विष्णु प्रयाग आप कह सकते हैं यहाँ पर अलकनंदा किस नदी से मिलती है? तो विष्णु प्रयाग में आपकी धौल गंगा मिलती है, नंद प्रयाग में नंदाकिनी मिलती है और रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी मिलती है। ठीक है, इसी में एक और आता है कर्णप्रयाग, यहाँ पर आकी पिंडर मिलती है। तो क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर हो जाएगा बी देवप्रयाग। अगला है क्वेश्चन नंबर 28, सही विकल्प का आपको चयन करना था, एक तरफ नदी है दूसरी तरफ उसकी ट्रिब्यूटरी दी गई है सहायक नदी, तो आपको बताना है इनमें से सही कौन सा है। तो घाघरा नदी की सहायक नदी राप्ती बिल्कुल सही है, तो इस हिसाब से इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लेकिन जो गलत है उनको भी देख लेते हैं। तो दामोदर की सहायक नदी क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, बराकर। चंबल की सहायक नदी क्या हो जाएगी, बनास। घाघरा की राप्ती मैंने बता दिया, और सोन रिवर की सहायक नदी हो जाएगी गोपद। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला है क्वेश्चन नंबर 29, सही विकल्प का आपको चयन करना है, एक तरफ शहर दिए गए हैं दूसरी तरफ नदियां दी गई हैं। तो मालेगांव जो शहर है ये किस नदी के किनारे है, ये आपकी गिरना नदी के किनारे है। सूरत आपकी किस नदी के किनारे है, तो ये आपकी ताप्ती नदी के किनारे है। तिरुचिपल्ली आपकी हो जाएगी कावेरी रिवर के किनारे और विजयवाड़ा कृष्णा नदी के किनारे। तो आपको सही विकल्प का ही चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 30, नीपर नदी किस देश से होकर के नहीं बहती है? तो नीपर रिवर जो है फ्रेंड वो तीन देशों से होकर के बहती है, रसिया, बेलारूस और यूक्रेन। रशिया, बेलारूस और यूक्रेन। तो यहाँ पर आप देखिए रशिया, बेलारूस और यूक्रेन, तो मतलब बुल्गारिया से होकर के नहीं बहती है। उसके बाद अगर मेकोंग की बात करें तो मेकोंग नदी कितने देशों से होकर के बहती है? तो एक आपकी चाइना हो जाएगी, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam. तो China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam, तो ये टोटल छह कंट्रीज से होकर के बहती है, है ना। अब अपनी लिस्ट में देखिए कहीं पर भी फिलीपींस शामिल नहीं है, तो इस हिसाब से जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 31, कौन सा राज्य शीर्ष तीन इरी रेशम उत्पादक राज्यों के अंतर्गत नहीं आता है? State does not come under the top three Eri silk producing state, है ना। तो असम, कर्नाटक और मेघालय, ध्यान रखिएगा जो असम, कर्नाटक, असम, मेघालय और नागालैंड, असम, मेघालय और नागालैंड सबसे ज़्यादा उत्पादन इरी रेशम का कहाँ पर होता है? असम में, फिर आपका हो जाएगा मेघालय और फिर आपका नागालैंड। तो यहाँ पर देखिए शीर्ष तीन नामों में कहीं पे भी कर्नाटक नहीं है, इसलिए बी ऑप्शन ही इसका करेक्ट होगा। सेकंड जो आ, आ, आप कह सकते हैं आधा क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शीर्ष तीन टसर रेशम उत्पादक राज्यों के अंतर्गत नहीं आता है। State does not come under the top three tussar silk producing state. तो top three tussar silk producing state कौन से हैं? तो सबसे ऊपर आपका झारखंड है, फिर आपका छत्तीसगढ़ है और फिर आपका उड़ीसा है। तो टॉप थ्री में कहीं पर भी आप देखेंगे पश्चिम बंगाल नहीं आ रहा है, तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कौन सा राज्य भारत के शीर्ष तीन सब्जियाँ उत्पादक राज्यों के अंतर्गत नहीं आता है? तो आप कह सकते हैं top three vegetable producing state of India कौन से हैं? सबसे नंबर वन पे है वेस्ट बंगाल, जहाँ पर सब्जियाँ सबसे ज़्यादा उत्पन्न की जाती हैं। फिर आपका है उत्तर प्रदेश और फिर आपका है मध्य प्रदेश। तो इस लिस्ट में आप देखेंगे कहीं पर भी बिहार का भी ना, नाम नहीं आया है, क्योंकि जो बिहार है आप कह सकते हैं top fourth vegetable producing state of India है। तो चौथा शीर्ष राज्य है ये वेजिटेबल प्रोडक्शन में, तो हम कह सकते हैं कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, बिहार। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, गलत विकल्प का आपको <coughs> चयन करना था। तो भारत का सबसे बड़ा काजू उत्पादक राज्य, कैश्यूनट उत्पादक producing state of India Maharashtra है, जो कि बिल्कुल सही है। आपको गलत का चयन करना है तो पहला स्टेटमेंट सही है। सबसे बड़ा नारियल उत्पादक राज्य आप सभी को पता है केरल है, है ना, coconut producing state of India. और सबसे बड़ा लौंग उत्पादक राज्य, largest clove producing state of India कौन सा है? तो आप देखेंगे यहाँ पर कर्नाटक लिखा हुआ है, जो कि बिल्कुल गलत है। यहाँ पर होना चाहिए था आपका Tamil Nadu. Largest clove producing state आपका कौन सा है? तमिलनाडु है, ना कि कर्नाटक है। तो सी ऑप्शन ही गलत है और आपको गलत का ही चयन करना था। तो 33 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। लेकिन चौथा ऑप्शन क्या लिखा है कि भारत का सबसे बड़ा गार्लिक प्रोड्यूसिंग स्टेट, लहसुन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो बिल्कुल सही है, राजस्थान ही होता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। अगला है क्वेश्चन नंबर 34, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। कपास के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, जो कि बिल्कुल सही है। मांस के उत्पादन में भारत का विश्व में छठा स्थान है, तो ये भी करेक्ट लिखा हुआ है। India rank six in the world in the production of meat. मक्का के उत्पादन में भारत का विश्व में सातवां स्थान है, जो कि बिल्कुल सही है। केले के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान नहीं है फ्रेंड्स, इसमें भारत का पहला स्थान है, ध्यान रखिएगा, है ना। बनाना प्रोडक्शन में इंडिया का पूरे विश्व में पहला स्थान है। तो डी ऑप्शन देखिए गलत लिखा हुआ है, गलत का ही चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, गलत विकल्प का फिर से आपको चयन करना है। फेल्सपार के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, जो कि सही है। गार्नेट के उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है, जो कि गलत है। भारत का विश्व में, भारत का विश्व में गार्नेट के प्रोडक्शन में चौथा स्थान है, ना कि तीसरा, है ना। तो बी ऑप्शन गलत का ही चयन करना था, बी ऑप्शन आपका गलत लिखा हुआ है। लेकिन आप बाकी के भी दोनों ऑप्शन देख लेते हैं। लेड के उत्पादन में भारत का विश्व में सातवां स्थान है और बॉक्साइट में भारत का विश्व में पांचवां स्थान है। ठीक है, तो इस हिसाब से जो थर्टी फाइव है उसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक तरफ देश दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी मुद्रा लिखी हुई है। तो वियतनाम की मुद्रा क्या है आप सभी को पता होगा, डोंग। वेनेजुएला की बोलीवर हो जाएगी, जाम्बिया की मुद्रा हो जाएगी आपकी क्वाचा, जो कि सही मिलान है, और स्वीडन की मुद्रा मुद्रा हो जाएगी आपकी क्रोना। तो देखिए यहाँ पर मैं फिर से बता दे रहा हूँ, जो वियतनाम की करेंसी है उसका नाम क्या है? वियतनाम की करेंसी का नाम है डोंग। वेनेजुएला की करेंसी है बोलीवर, जाम्बिया का करेक्टली मैच्ड है क्वाचा, और स्वीडन की जो करेंसी है वो हो जाएगी क्रोना। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो इस क्वेश्चन का 36 का आंसर क्या हो जाएगा? सी, जाम्बिया, क्योंकि ये सही मिलान है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, एक तरफ कंट्री लिखी है, दूसरी तरफ उसके कैपिटल लिखे हुए हैं। तो घाना, टोगो, बेनिन आपको याद होगा, तो ये अफ्रीकन कंट्री है टोगो, और इसकी कैपिटल लोम है जो कि बिल्कुल सही दिया हुआ है। बाकी सुरीनेम, ये आपकी साउथ अमेरिकन कंट्री है सुरीनेम, है ना, सुरीनेम फ्रेंच गिनिया, तो सुरीनेम आपकी इसकी कैपिटल हो जाएगी परामारिबो। सोमालिया की कैपिटल है मोगादिशु और रवांडा की कैपिटल है किगाली। तो ध्यान रखिएगा, किगाली अमेंडमेंट से याद रखिए। तो रवांडा, रवांडा जो है, युगांडा, रवांडा और बुरुंडी, है ना, ये तीनों कंट्री कहाँ की हैं, अफ्रीकन कंट्रीज हैं, युगांडा, रवांडा, बुरुंडी। तो उसमें जो रवांडा की कैपिटल है वो क्या है, किगाली है। तो यहाँ पर आपको सही आपको विकल्प खोजना था और ये बिल्कुल सही मिलान दिया हुआ है। जो टोगो की कैपिटल है ये क्या है, लोम है। अगला है क्वेश्चन नंबर 38, गलत विकल्प का आपको चयन करना था। अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा इंटरनेशनल बाउंड्री लाइन एक तरफ दी हुई है और दूसरी तरफ रिलेटेड कंट्री दी हुई है। तो ब्लू लाइन ध्यान रखिएगा, जो ब्लू लाइन है वो किसके किसके बीच की है, लेबनान और इसराइल के बीच की है, जो कि बिल्कुल सही है। हिंडनबर्ग रेखा ये पोलैंड और जर्मनी के बीच की है। डुरंड रेखा आपकी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की है। और ट्वेंटी सेकेंड पैरेलल लाइन जो है ये आपकी लीबिया और सूडान के बीच में नहीं है, ये इजिप्ट और सूडान के बीच में है। ध्यान रखिएगा, मिस्र और सूडान के बीच में है। तो डी ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएगा, गलत का ही चयन करना था, तो 38 का आंसर हो जाएगा डी। अगला है क्वेश्चन नंबर 39, गलत विकल्प का आपको चयन करना था। अटाकामा का मरुस्थल चिली और पेरू में मौजूद है, बिल्कुल सही है। और चिली पेरू कहाँ पर है, तो साउथ अमेरिकन कंट्रीज हैं, ये ध्यान रखिएगा, है ना। सीरियाई रेगिस्तान लीबिया, जॉर्डन, सीरिया, तो देखिए ये ऑप्शन गलत दिया हुआ है, लीबिया नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए इराक। जो सीरियाई रेगिस्तान है वो आपका इराक, जॉर्डन और सीरिया में मौजूद है, ना कि लीबिया, है ना। लीबिया आपकी कहाँ पर है, लीबिया आपकी आ जाएगी अफ्रीका में। गोबी <coughs> का जो मरुस्थल है वो चीन और मंगोलिया के बीच में मौजूद है। तो आपको गलत का ही चयन करना था, आपने गलत ढूंढ लिया है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 40, निम्नलिखित में से आपको देखिए सही विकल्प का चयन करना है। एक तरफ आपको लोकल विंड्स के नेम दिए हैं और एक तरफ एरिया दिया हुआ है। तो खमसिन कहाँ की लोकल विंड है, ये आपकी मिस्र की है, इजिप्ट की। हरमटन, हरमटन आपकी हो जाएगी वेस्टर्न अफ्रीका की। जो पुरगा लोकल विंड है ये रशिया की है। तो आप देखेंगे पुरगा रशिया बिल्कुल सही मिलान है और सही का ही आपको चयन करना था, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लेवेंटर आपकी स्पेन की लोकल विंड है, ध्यान रखिएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 41, म्यांमार किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो फ्रेंड म्यांमार आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर, इतने राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। सिक्किम के साथ आप देखिए सीमा साझा नहीं करता है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। भूटान किस राज्य के साथ अपनी सीमा रेखा साझा नहीं करता है? तो भूटान मणिपुर के साथ सीमा रेखा साझा नहीं करेगा। तो किन किन राज्यों के साथ करता है भूटान? तो एक हो जाएगा आपका वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और आसाम, है ना। वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और आसाम। आप देखेंगे मणिपुर के साथ जो भूटान है वो सीमा साझा नहीं करता है। तो इस हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा, ए सिक्किम और मणिपुर। अगला क्वेश्चन नंबर 42, सही विकल्प का आपको चयन करना था।
जेरांड फॉल्स, जेरांड जलप्रपात, ये आपका कहाँ मौजूद है? तो ये आपके मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। और मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट आपका किस स्टेट में है? तो ये आपका है उड़ीसा में। बरकाना फॉल्स जो है ये आपके कहाँ मौजूद हैं? तो ये आपके शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। शिमोगा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है? ध्यान रखिएगा, ये आपका कर्नाटक में मौजूद है। नोहल, नोहक कुलाई जलप्रपात ये आपका मौजूद है मेघालय में, ध्यान रखिएगा, पूर्वी खासी हिल्स मेघालय, ईस्टर्न जो खासी हिल्स हैं ये मेघालय में मौजूद हैं। और जो हुरुंड जलप्रपात है ये आपका रांची में ही मौजूद है, और रांची कहाँ पर है? ये आपका झारखंड में है। तो इस हिसाब से 42 का आंसर हो जाएगा डी। अगला है क्वेश्चन नंबर 43, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो हमीरसर झील, हमीरसर लेक कहाँ पर मौजूद है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में मौजूद नहीं है, ये आपका कहाँ मौजूद है? गुजरात में मौजूद है। सही का चयन करना है तो ये तो हो नहीं सकता। चुदुम्बी झील, ध्यान रखिएगा, ये आपका असम में ही मौजूद है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बाकी स्मोगो झील ये आपका गुजरात में नहीं है, ये कहाँ पर मौजूद है? ये आपका सिक्किम में है। और महाराणा प्रताप सागर झील ये आपका है हिमाचल प्रदेश में, ना कि सिक्किम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, सही विकल्प का आपको चयन करना है। मिलाम हिमनद ये कराकोरम पर्वत श्रृंखला में मौजूद नहीं है, ये त्रिशूल माउंटेन रेंज में मौजूद है, Uttarakhand के पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में, त्रिशूल माउंटेन रेंज में। जेमू हिमनद की अगर हम बात करें तो ये भी कराकोरम में मौजूद नहीं है, ये आपका कंचनजंगा श्रेणी में मौजूद है सिक्किम में। हिस्पार जो ग्लेशियर है ये आपका कराकोरम पर्वत श्रृंखला में ही मौजूद है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि आपको सही का विकल्प का ही चयन करना था। बाकी पिंडारी जो ग्लेशियर है ये आपका नंदा देवी, नंदा देवी पर्वत श्रृंखला में मौजूद है Uttarakhand में, ना कि कराकोरम में। अगला है क्वेश्चन नंबर 45, गलत विकल्प का चयन करना है आपको, गलत विकल्प ढूंढना है। पहला लिखा हुआ है कि छत्तीसगढ़ और दूसरी तरफ लिखा हुआ है झारसुगुड़ा थर्मल पावर प्लांट। तो झारसुगुड़ा थर्मल पावर प्लांट ध्यान रखिएगा ये आपका उड़ीसा में है, ना कि छत्तीसगढ़ में। तो गलत का ही चयन करना था, पहला ही आपका गलत हो गया, तो ए इसका सही जवाब हो जाएगा। बाकी सारे आपके सही मिलान है, तो आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, एक तरफ फसलें लिखी हुई हैं, दूसरी तरफ उनकी किस्में लिखी हुई हैं। तो मटर की कौन सी किस्म होती है? तो मटर की किस्म हो जाएगी फ्रेंड्स स्वर्ण रेखा, सरसों की किस्म हो जाएगी दुर्गामणि, गेहूं की किस्म हो जाएगी सोनालिका, और कपास की जो किस्म है या वैरायटी है वो हो जाएगी श्यामली। तो आपको सही विकल्प का चयन करना था। आप देखेंगे इससे कपास और श्यामली ये सही मिलान है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 47, सही विकल्प का ही आपको चयन करना था। एक तरफ एग्रीकल्चर या कल्टीवेशन दिया हुआ है, दूसरी तरफ आपको रीजन दिया हुआ है कि किस रीजन में वो कल्टीवेशन होता है। तो जो लोगन कृषि है, है ना, जो लोगन कल्टीवेशन है ये आपकी एसोसिएटेड है वेस्टर्न अफ्रीका से। लेडांग जो एग्रीकल्चर है ये आपका इंडोनेशिया से रिलेटेड है। तो आप देखिए बी वाला ऑप्शन आपको मिल गया जो कि सही विकल्प है, और आपको क्वेश्चन नंबर 47 में सही विकल्प ही ढूंढना था। बाकी जो कैंगिन है, ध्यान रखिएगा कैंगिन आपकी फिलीपींस की एग्रीकल्चर है, और जो तमराई है ये आपकी थाईलैंड की एग्रीकल्चर है।
क्वेश्चन नंबर 48, धान की फसल से संबंधित गलत तथ्य का आपको चयन करना है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु, tropical humid climate is required, जो कि बिल्कुल सही है। 20 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के 27 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है। 150 मतलब आप कह सकते हैं मैक्सिमम 150 रेनफॉल, 150 सेंटीमीटर रेनफॉल की रिक्वायरमेंट होती है, नॉट मोर देन। तो देखेंगे आप सी ऑप्शन इनकरेक्ट लिखा हुआ है, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा 47 का। आपको गलत तथ्य का ही चयन करना था। बाकी इसके लिए सॉइल कैसी रिक्वायर्ड है, तो क्लेई और एलुवियल सॉइल, आप कह सकते हैं चिकनी मिट्टी और जलोढ़ मृदा। अगला है क्वेश्चन नंबर 49, गलत विकल्प का आपको चयन करना था। रबर बोर्ड, ये कोची दिया हुआ है, गलत लिखा हुआ है। रबर बोर्ड आपका कहाँ पर है, ये आपका कोट्टायम में है, ध्यान रखिएगा, कोट्टायम ना कि कोची। तंबाकू बोर्ड गु-, गुंटूर बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय मांस और कुक्कुट प्रसंस्करण, national meat and poultry processing, ये आपका न्यू दिल्ली में है। और राष्ट्रीय जूट बोर्ड जो है, नेशनल जूट बोर्ड, ये कलकत्ता में मौजूद है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए रबड़ बोर्ड कोची, क्योंकि इसका आंसर क्या होगा, कोट्टायम, ये कोट्टायम में मौजूद है। गलत का चयन करना था तो ए ऑप्शन गलत दिया हुआ। अगला है क्वेश्चन नंबर 50, जो कि आज का आखिरी सवाल है। गलत विकल्प का आपको चयन करना था। तो यहाँ पर 2011 को अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष इंटरनेशनल ईयर ऑफ फॉरेस्ट घोषित किया गया था। 2013 को अंतर्राष्ट्रीय जल सहयोग वर्ष, या आप कह सकते हैं international year of water cooperation घोषित किया गया था, जो कि बिल्कुल सही है। और 2015 आपका अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष था, इंटरनेशनल ईयर ऑफ सॉइल था, जबकि 2018 आपका अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष नहीं था। 2016, ध्यान रखिएगा, 2016 आपका इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्सेस था, है ना। इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्सेस क्या था, 2016। तो आ, इस हिसाब से सही उत्तर क्या हो जाएगा, डी, क्योंकि आपको गलत विकल्प ही खोजना था और इसके 2018 की जगह क्या होना चाहिए, 2016। Okay friends, so thank you so much for watching this video.